नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, कैसे आप सभी लोग? तो दोस्तों अभी आपको मार्केट में ना बड़े अलग-अलग तरीके की चीजें बताने वाला हूं, तो पूरी वीडियो ध्यान से सुनना। और bank of japan ने वो काम कर दिया है कि अब पूरे के पूरे वर्ल्ड में, पूरे की पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा बैंक नहीं बचा है जिसके पास निगेटिव इंटरेस्ट रेट रहे। क्या है, कैसे है, क्या इसका इफेक्ट होगा, लंबे टर्म पे बात करेंगे, डिस्कशन करेंगे। लेकिन उसके पहले आज का पूरा का पूरा बाजार में किस तरीके से काम किया वो देख लेता हूं। कल एफ I Is ने बहुत बड़ा काम नहीं किया था, प्रोज ने बहुत बड़ा काम नहीं किया था। हाँ, रिटेलर्स बेचारों ने जो लॉन्ग था उसको काटा था, अच्छा किया था। आज के दिन देखोगे तो आराम से मार्केट के अंदर प्रॉफिट बना है, कुछ भी ऐसा नहीं करना था। कल वाली बात पे हमने डिस्कशन किया था कि अगर टॉप पे मिलेगा सेल करेंगे, बॉटम पे मिलेगा बाई करेंगे दोस्तों। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, आज के समय में रिटेलर्स का लॉस सिर्फ सेटअप से नहीं हो रहा है, लॉस उनका हो रहा है चार्जेस, ब्रोकरेजेस देने पर। वो समझ नहीं पा रहे हैं कि एक बार खरीदने और एक बार बेचने पर 20 रुपया खरीदना, 20 रुपया बेचने पर चला जा रहा है। तो आप में से एक प्रॉब्लम तो मैं आपकी चलिए ये वाली सॉल्व कर देता हूं। यहां पर मैं इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं शून्य, एक ऐसा ब्रोकर ऐप जो सेबी से रजिस्टर्ड है, जिसके पास एनबीएफसी का लाइसेंस है, जो आपका एमसीएक्स में रजिस्टर्ड है, जहां पर आप ट्रेडिंग कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और तो और सबसे बड़ी बात आपको मैं बता रहा हूं, मान लीजिए कि मैं यहां पर ट्रेडिंग करने आता हूं और मुझे देखना है यार कि मुझे कितने रुपए brokerage लगेंगे, कितने रुपए देने पड़ेंगे। अब सिंपल सा लॉजिक लगाते हैं, मान लो मुझे एफएनओ करना है, ठीक है, मैंने किसी क्वांटिटी को 210 रुपए पे बाई कर ली और मुझे बेचना है कितने पे, मान लो 200, आ, मान के चलो 250 पे बेचना है। अब यहाँ पर मैं क्वांटिटी कर लेता हूँ, मान लो 900 क्वांटिटी जनरली मैं करता हूँ, ये एनएससी के अंदर ही काम करते हैं। चलिए फ्यूचर है, मैं यहाँ पर ऑप्शंस कर लेता हूँ। 210 पे खरीदा मैंने कोई भी ऑप्शन, 250 पे बेचा, 900 क्वांटिटी कैलकुलेट करता हूँ। अब आप देखो यहाँ पर ये वाली जो चीज है दोस्तों ना, यही तो हमें बचानी है। अगर मैं 900 क्वांटिटी को मान लो 100 100 100 100 करके भी लिया तो 20 रुपया बेचना, 20 रुपया खरीदना। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपके जो ट्रांजैक्शन ब्रोकरेजेस हैं वो बचेंगे। साथ ही साथ में एक नया फीचर ये है कि जो लोग बहुत स्टॉक वगैरह सिलेक्टिव हैं, बहुत स्टॉक करते हैं, उनके लिए एआई पावर प्रेडिक्टिव एनालिसिस उन्होंने लाया है। IKnowFirst के साथ कोलेबोरेट करके। यहाँ पर आप देखोगे तो आपको क्या-क्या मिल रहा है, एक तो एल्गोरिदम फॉरकास्ट मिल रहा है कि आप डेली डेटा ड्रिवन जितने भी एनालिसिस हैं, साल दर साल क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। दूसरा मार्केट फॉरकास्ट है, 6 टाइम होराइजन्स का हीट मैप आपके लिए दिया गया है और बहुत सारी चीजें आप यहाँ पर वीडियो के अंदर देखकर समझ सकते हैं। अब बहुत लोगों का डिस्कशन ये रहता है कि सौरभ भैया हम जो ब्रोकर यूज कर रहे हैं वो एकदम ट्रस्टवर्दी होना चाहिए। तो चलिए मैं वो भी आपके सामने यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप कंपनी में चले जाओ, अबाउट अस सेक्शन इनका खोल लो, आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि इनका कंपनी स्टार्ट कैसे हुआ था, कहाँ से इन्होंने क्या जर्नी शुरू की। एंड अगर मैं बात करूं इनके क्रेडेंशियल्स की तो N S C, B S C, M C X, C D S L, A M F I, N C D X और तो और आप देखो एन बी एफ सीज का, सेबी का लाइसेंस है, सबका लाइसेंस प्राप्त है। तो इसमें एक सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ कि भाई मैं एज अ रिटेलर हूं, मेरे को चाहिए कि मैं कोई भी चीज खरीदूं बेचूं, कम से कम वो जो बीस रुपया खरीदना बीस रुपया देना वो बच जाए मेरा। प्लेटफॉर्म अच्छा रहे जहां पर मैं अच्छे से ट्रेड कर सकूं, फीचर्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, टूल्स अगर आप चेक करोगे तो आपको शून्य का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म मिल रहा है, एपीआई मिल रहा है, fund transfer, AI stock trading मिल रहा है, सब कुछ। तो आज ही अगर आप एज ए रिटेलर हो, आपको लगता है कि यार सौरभ भाई ये अच्छी चीज है, आपने अच्छी चीज बताई है, तो मैं लिंक भी दे दूंगा, या तो आप जाके यहां से स्टार्ट करना। अब हम लोग वीडियो पर वापस आते हैं और डिस्कस करते हैं कि bank of japan का डिसीजन क्या था, कैसे था और क्या-क्या न्यूज है। तो सबसे पहले देखिए, आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि कंट्री कैसे ऑपरेट करती है। जैसे ये कोई कंट्री है, ठीक है, तो जैसे अभी आप इंडिया में देखो, यूएस में देखो, हर जगह देखोगे तो आप इंटरेस्ट रेट एक देखोगे। यानी अगर मेरे कंट्री का कोई बैंक है, मैं इस कंट्री में अपना पैसा ले जाके जमा करता हूं तो ये कंपनी मुझे फिक्स डिपॉजिट के कुछ परसेंटेज देगी कि भाई आपने इतना रुपया रखा है तो हम आपको साढ़े सात परसेंट, छह परसेंट, पांच परसेंट रुपया देंगे। जब भी किसी भी कंपनी के अंदर, ये मान लो जापान है, इसके अंदर क्या था, अभी निगेटिव इंटरेस्ट रेट है। जब भी किसी कंट्री के अंदर निगेटिव इंटरेस्ट रेट होगा तो कंप-, वो कंट्री क्या करेगी, माफ करिएगा मैं बार-बार कंपनी बोल रहा हूं, वो कंट्री क्या करेगी कि अगर आप बैंक में पैसा डिपॉजिट करोगे तो बैंक को आप चार्ज दोगे, क्योंकि कंट्री चाह रही है कि मेरे जितने भी पीपल हैं, जो भी मेरे देशवासी हैं, वो खर्चे करें, वो बिजनेस के अंदर पैसा डाला, वो लग्जरियस लाइफ जिए, वो अपने आप को एक रुपया भी सेविंग में ना डाले। अब ऐसा कोई कंट्री तब करता है जब कंट्री को लगता है कि मुझे कंट्री का बहुत बड़ा डेवलपमेंट करना है, सभी लोगों को मैं खुला साड़ की तरह छोड़ूंगा। लेकिन इसके बड़े डीमेरिट भी थे। डीमेरिट क्या, एक्सेस लिक्विडेशन आने के बाद आपको पता है लोग मनमानियां करने लगते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, लोग बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, लोग खरीदते बेचते हैं, तो कोई पैसों का बहुत ज्यादा रोल नहीं होता, आपकी कम करेंसी जो होती है वो डिप्रिसिएट करने लगती है। लेकिन अब फाइनली इतने सालों बाद लास्ट यही एक कंट्री बची हुई थी जिन्होंने आज अनाउंस किया कि अब हम अपने निगेटिव इंटरेस्ट रेट को रद्द कर रहे हैं, और इन्होंने इतने दशक के बाद पहली बार Rate Hikes किया है। अब इस Rate Hikes से क्या होगा समझो। Rate Hikes से पहला जो प्रभाव पड़ेगा वो ये पड़ेगा कि इनका यील्ड कर्व बढ़ने लगेगा, और दूसरी चीज जब इन्फ्लेशन इनका कंट्रोल में आएगा तो भैया लोग आएंगे इनकी कंट्री में पैसा लगाने, क्योंकि जब कभी भी, जैसे देखो आपको एक चीज मैं बताता हूँ, stockmarket की परिभाषा में एक बड़ी नॉर्मल सी चीज है, जहां ज्यादा रेट मिलता है वहां पर एफ आई आईज भाग जाते हैं। जिस, जिस भी कंट्री का ना खूब बड़ा सा रेट होगा, ठीक है, जो है ना कि रेट कट होता है, रेट खूब बढ़ते जाए, देखो सारे के सारे लोग वहां जाएंगे, क्योंकि रेट कट होने से क्या होता है, लोग पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। तो इसका मुझे लगता है कि एक छोटा सा निगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है, जानते हो कहां पर वो पड़ सकता है, इंडियन stockmarket के अंदर। कैसे पड़ सकता है मैं आपको बता रहा हूं। देखो बहुत दिन तक नहीं पड़ेगा, लेकिन कुछ, अ, दिनों के लिए जरूर पड़ेगा। जो एफ आई आईज होते हैं वो क्या देखते हैं कि भाई कंट्री इमर्जिंग हो, कंट्री के अंदर जो रेट हो वो मिले, अच्छा मिले, मैं वहां पर बॉन्ड खरीद लूंगा, मैं नई नई चीजें वहां इन्वेस्ट कर दूंगा। तो थोड़ा सा इंडिया को हो सकता है कि इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम मिले, क्योंकि ये बड़ा अनप्रेडिक्टेबल था कि bank of japan ऐसे करेगा। बट मेरा ये मानना है कि जब हम डोमेस्टिक यूज पर बात करते हैं, जब हम डोमेस्टिक के बारे में देखते हैं, तो अपना इंडिया किसी से कम नहीं है। दो चार एफ आई आईज भाग जाएंगे, जापान जाके इन्वेस्ट करेंगे, हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता, तुम जाओ जो करना हो करो। बैक टू नॉर्मल। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एफ आई, यूएस का फेड का मीटिंग स्टार्ट होने वाला है और इसमें कयास क्या लगाया जा रहा है। देखो भैया, ये भी है पक्का कि मार्च में भी जो फेड है वो इंटरेस्ट रेट कट नहीं करने वाला है, पॉज पे ही रहेगा। तो अभी के लिए स्ट्रीट या वॉल स्ट्रीट के जो भी एनालिस्ट हैं, जो भी इकोनॉमिस्ट हैं, वो यही प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि मार्च के अंदर कुछ नहीं होगा, जून के अंदर कुछ नहीं होगा, अगस्त और सितंबर के बीच में हम एक रेट कट देखेंगे, उसके बाद लास्ट के ईयर में एक रेट कट देखेंगे। अब ये प्रोजेक्शन है, लेकिन मुझे जो लग रहा है कि इस बार भी मार्च में भी ये लोग रेट हाइक वगैरह नहीं करने वाले हैं, जो मेरा फीलिंग आ रहा है। आप अपना कमेंट राय, कमेंट में अपनी राय जरूर देना। लेकिन एक चीज कल भी मैंने आपको बोली थी, आज भी मैं आपको बोलूंगा कि जब आप stockmarket में आते हैं और आप जब सीखते हैं मेरे से, मैं जो मुझे पता है वो मैं आपको बताता हूँ। आप कमेंट किया करो, कुछ भी किया करो, एक्स वाई जेड लिख दिया करो, जय श्री राम लिख दिया करो, इसके बारे में कुछ खोज लिया करो कि bank of japan क्या कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया। चलिए मैं आपको एक, एक एच डब्ल्यू देता हूं। बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया ने आज अपने रेट को क्या रखा है, पॉज किया है, बढ़ाया है, क्या किया है, ये आपका होमवर्क है, आप मुझे बताओगे कि क्या किया है उन्होंने, ठीक है। अब मैं इसको पूरा का पूरा पैकअप करता हूं। फेड के बारे में मैंने आपको बता दिया, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। अब हम कल किस तरीके से काम करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ कल बुधवार है और आपको पता है कि बुधवार को क्या होता है। बुधवार को दोस्तों banknifty की एक्सपायरी होती है, बृहस्पतिवार को क्या होता है, निफ्टी की एक्सपायरी होती है और शुक्रवार को सेंसेक्स की एक्सपायरी होती है। चलिए अब वहां पर आ जाते हैं। टेलीग्राम पे अगर आप नहीं हैं तो जरूर, अ, जुड़ जाइएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें क्या डिस्कशन करनी है, जैसा मैंने बोला था कि banknifty वीकनेस को कंटिन्यू तब तक करेगा जब तक मैं 46,790 के ऊपर नहीं निकल जाता हूं। इसका लॉजिक मैं आपको बताता हूं क्यों। देखिए कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर जो ये पार्टिसिपेंट यहां पर सेल आउट किया है, इस चैनल के नीचे जैसे ही मार्केट गया ना, तो एक बार कोशिश पूरी की गई थी, this is the first attempt. लेकिन जैसे ये अटेम्प्ट इनका फेल्ड हुआ, जो बुल्स है ना, उन्होंने थोड़ा सा होप लूज कर दिया है। और मैं ऐसा मानता हूं कि अगर हम एक मोटे-मोटे तौर पे डिस्कशन करें तो हमारा banknifty इतने बड़े रेंज में चल रहा है।
और Banknifty कहीं ना कहीं मुझे लगता है कल के दिन कुछ ना कुछ हलचल करेगा। ज्यादा बड़ा हलचल करने की एक्सपेक्टेशन अभी मुझे नहीं है। मुझे एक्सपेक्टेशन तब की है जब फेड का मीटिंग का दौर होगा, चाहे वो भले पॉज कर दे, चाहे रेट हाइक कर दे, चाहे रेट को ऊपर बढ़ा दे, नीचे कर दे, लेकिन आप देखोगे Banknifty तभी के लिए मोमेंटम करने को तैयार है, क्योंकि इतना बड़ा रेंज डाउन साइड में मुझे लग रहा है कि मार्केट ज्यादा से ज्यादा इस लेवल या इस लेवल तक जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक रेंज है Banknifty के लिए। और Banknifty कहीं ना कहीं फेड का इंतजार कर रहा है, कहीं ना कहीं फेड के रिजल्ट्स को सुनने की कोशिश कर रहा है, उसके बाद Banknifty एक मोमेंटम देगा। तो अगर कल मेरे को कोई कहे कि किस तरीके से ट्रेडिंग का मैं प्रोग्राम बनाऊंगा, तो देखिए सिंपल सा है, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग अगर मुझे करना है तो मैं दो चीजें यहां पर ध्यान रखूंगा। सबसे पहला कि कहीं ना कहीं Banknifty ने आज वहीं पर क्लोजिंग की जहां पर काफी लंबे समय से एक सपोर्ट की अपेक्षा थी। देखोगे आप तो यहां पर भी, यहां पर भी, ये अगर मैं बोलूं तो this can be a false breakdown, ये अगर मैं बोलता हूं इसको मैं बोल सकता हूं this can be a false breakdown. तो Banknifty कहीं ना कहीं एक अच्छे सपोर्ट पर बैठा हुआ है, सपोर्ट पर बैठा हुआ है। यहां पर जो सेलिंग करके गए हैं, सेलिंग वन, सेलिंग टू, या स्विंग वन, स्विंग टू और ये स्विंग थ्री, कहीं ना कहीं इन सेलर्स को हम टारगेट तभी कर सकते हैं जब कल के दिन Banknifty 46,530 के ऊपर खुलता है। अगर कल के दिन मार्केट 46,530 के ऊपर खुलता है तो मेरा टारगेट होगा 46,662 एंड 47,552, ये मेरा कल के दिन टारगेट होगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, या तो Banknifty फ्लैट खुले, गैप अप खुल के ऊपर जाएगा, तभी मैं इसको और इसको टारगेट करूंगा दोस्तों। जहां कल Banknifty फिर से इसके नीचे निकल गया या मान लो गैप डाउन हो गया, ये सेलर्स को हम टारगेट कर ही नहीं पाएंगे एंड मार्केट और नीचे गिरते गिरते फाइनली 46,000 के आसपास आ जाएगा। ये छोटा सा ऑब्जर्वेशन है दोस्तों, आपके लिए दो मिनट लगता होगा लाइक करने में, चैनल सब्सक्राइब करने में, लेकिन इसमें मेरा साढ़े तीन चार साल लगा है। जो मैं आपको दो मिनट में एनालिसिस बता रहा हूँ ना, एनालिसिस इतनी आसान नहीं है कि मैं आपको दो मिनट में बता दूं। तो इसकी थोड़ी इज्जत करिए, थोड़ा चैनल बढ़ाइए, कमेंट करिए, भाई को प्रेम दीजिए। और बहुत सारे लोग, जो लोग अपना brokerage वाला सीन है ना, आपको भाई बता दिया हूं ना, इससे बढ़िया कुछ नहीं मिलेगा। जीरो रुपया बाई करना, जीरो रुपया सेल करने का दो। आओ वापस चलते हैं। क्या मैंने बोला कि अगर गैप अप खुल के, थोड़ा गैप अप खुले, थोड़ा तो पोटेंशियल दिखाओ यार, सेलर्स डरे, छियालीस पांच सौ तीस के ऊपर प्लान करना ये, नहीं तो गैप डाउन खुला, फ्लैट खुला और नीचे जाते रहा ना, नहीं गया ऊपर तो फिर आप 46,323 के नीचे एक शॉर्ट का प्लान कर सकते हो या 46,300 के नीचे आप शॉर्ट का प्लान कर सकते हो। टारगेट आपका 46,100, 200 और 46,000 भी हो सकता है। इतना सिंपल एनालिसिस है, इतना सिंपल।
बड़े मूवमेंट कब होंगे? वही फेड के डिसीजन के बाद बड़े मूवमेंट आपको देखने को मिलेंगे। बिल्कुल ये मत सोचिए banknifty की एक्सपायरी है कल तो कुछ ज्यादा ही तबाही हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। होना रहेगा तो वही 400-500 के अंदर आपको मूवमेंट मिलेगा। बाकी thank you so much, have a great day. एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं, सुन एक बार आप लोग जरूर इसको जरूर ट्राई करिए ताकि आप लोग भी एक बार देखें, समझे और करें काम, तो आप ही के भलाई होगा। मैं तो एक जरिया हूं, ठीक है। जय श्री राम।